नमस्कार, Digiana News में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं अभिषेक मिश्रा और बात आम बजट की करते हैं। तो अब तक जो प्रतिक्रिया आम बजट के बाद आई है वो बेहद सकारात्मक आई है और हर सेक्टर से जुड़े लोग कहीं ना कहीं इस बजट को भविष्य के भारत की उम्मीद बता रहे हैं, एक ठोस बजट बता रहे हैं। अब से कुछ देर पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का भी उद्बोधन हुआ है और उन्होंने इस बजट को गांव, किसान, मध्यम वर्ग और लगभग सभी क्षेत्रों से जोड़ते हुए इसे विकसित विकसित भारत की जो संकल्पना है उसे साकार करने की दिशा में उठाए गए कदमों से जोड़ा है। एक्सपर्ट्स क्या सोचते हैं इस विषय में हम उनसे बात कर लेते हैं। हमारे साथ अतिथि के तौर पर मौजूद मौजूद है गोविंद अग्रवाल जी, जो कि सीनियर चार्टर्ड अकाउंटेंट है। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार।
और कन्हैया आहूजा जी हमारे साथ मौजूद हैं, जो कि एचओडी हैं स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स के। सर, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है। सर, अभी तक जो प्रतिक्रिया हमारे आ, सामने आई है, अग्रवाल सर आपसे सवाल पूछना चाहूंगा। लगभग सब सेक्टर की तरफ से एक पॉजिटिव रिस्पांस मिला है और जैसा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि विकसित भारत का जो एक हमारा संकल्प है, उस सपने को साकार करने की दिशा में इस बजट में वो चीजें तैयार की गई है जो आने वाले समय के लिए बहुत महत्वपूर्ण और कारगर साबित होगी।
जी।
क्या कहेंगे?
जी, निश्चित रूप से ये बजट जो है भविष्य का रोड मैप हम कह सकते हैं।
हम्म
आ, इनको इनकम टैक्स का स्टूडेंट होने के नाते मैं बताना चाहूँगा कि इनकम टैक्स से संबंधित जो इसमें प्रस्ताव किए गए हैं उसके अंदर मुख्य रूप से वित्त मंत्री का जो पूरा फोकस है वो एक वैकल्पिक इनकम टैक्स रिजीम जो पिछले दो साल पहले इन्हें शुरू किया था उसको आगे बढ़ाने का आ रहा है।
हम्म।
दो साल में न्यू टैक्स रिजीम को अधिक लोगों ने ऑप्ट नहीं किया, तो इस कारण से इस बजट में पूरा फोकस ये रहा है कि कैसे भी उस स्कीम को आगे बढ़ाया जाए।
हम्म।
और इसलिए हम देखेंगे कि पुरानी स्कीम के अंदर जो लोग थे उसकी अपेक्षा नई स्कीम के अंदर अत्यधिक लाभदायक घोषणा इस बजट के अंदर की गई है।
आ, वैसे जी जी कंटिन्यू सर।
जैसे जी जैसे मैं बताना चाहूँगा कि अभी ओल्ड स्कीम के अंदर साधारण आयकर दाता के लिए न्यूनतम छूट सीमा ढाई लाख रुपए ही रखी गई है और सीनियर सिटीजन के लिए तीन लाख रुपए रखी गई है। परंतु नई स्कीम के अंदर यदि कोई ऑप्ट करता है और उसकी इनकम सात लाख रुपए तक भी होती है तो उसे कोई आयकर नहीं चुकाना होगा। परंतु इसमें दो बातों का विशेष ध्यान देने की आवश्यकता है। पहली तो ये कि जैसे ही सात लाख की लिमिट क्रॉस होगी तो उससे जो है जो बेनिफिट है तीन लाख और सात लाख के बीच का वह प्राप्त नहीं होगा। और दूसरा, नई स्कीम के अंदर एटी सी, जिसके अंदर साधारणतः हम सब जानते हैं कि जीवन बीमा प्रीमियम, पीपीएफ, बच्चों की ट्यूशन फीस, इन सब का लाभ मिलता है, वो लाभ नहीं मिलेगा। और मेडिक्लेम की जो छूट मिलती है उस छूट का लाभ भी नहीं मिलेगा। साथ ही होम लोन के ऊपर जो 2 लाख तक की छूट मिलती है उसका लाभ भी नई स्कीम में नहीं मिलेगा। तो कुल मिला के गवर्नमेंट का इंटेंशन ये है, वित्त मंत्री की भावना ये है कि लोग नई स्कीम के अंदर आएँ, परंतु नई स्कीम में यदि आते हैं तो उन्हें छूटें जो मिलती हैं इनकम टैक्स के अंदर, कटौतियाँ जो मिलती है वो विड्रॉ हो जाएगी।
हम्म।
इसलिए ये भी कह सकते हैं कि वित्त मंत्री ने एक हाथ से दिया और दूसरे हाथ से वापस ले लिया।
ये और दूसरे से ये बड़ी माइक्रो लेवल की बात कही है आपने, क्योंकि अभी तक हमारे तमाम जो एक्सपर्ट्स हैं उनसे बात हुई है और ये बात हमने करना भी चाहिए थी, लेकिन ये अब एक आपने अलग नज़रिए से इसको बताया कि एक हाथ से लिया है और दूसरे हाथ से दिया है। डॉक्टर कन्हैया आहूजा जी हमारे साथ मौजूद हैं। सर, पहले तो जो सर ने अपनी तरफ से जो टैक्स को लेकर बात कही है उस पर आप क्या कहेंगे और पहली प्रतिक्रिया इस पूरे बजट को लेकर?
मुझे लगता है कि बहुत बहुत सकारात्मक बजट है, क्योंकि नाइनटीन टू कोविड नाइन्टीन के बाद में जिस तरह की अर्थव्यवस्था हमने देखी, लगभग छः दशमलव छः परसेंट हमारी जीडीपी नीचे गई थी। उस, उस, उस अर्थव्यवस्था को हम देख रहे हैं पिछले दो तीन साल से गवर्नमेंट ऊपर ले जाने की कोशिश कर रही है।
हम्म।
और पिछले दो साल के बजट को भी देखें तो आपने पूरा का पूरा फोकस कैपिटल एक्सपेंडिचर पे था, आर एन डी पे था, तो ये वो बहुत कुछ सेम कैरी फॉरवर्ड हुआ है।
हम्म।
यदि आप इस बजट को बहुत ध्यान से देखेंगे तो कैपेक्स पे बहुत ध्यान दिया गया, कैपिटल एक्सपेंडिचर पे बहुत ध्यान दिया गया, लगभग 10 लाख करोड़ रुपए कैपिटल एक्सपेंडिचर पे डाला, इंफ्रास्ट्रक्चर पे लगा, तो बहुत बहुत बड़ा अमाउंट है।
इंफ्रास्ट्रक्चर पर
और ये बहुत सारी समस्या है जिस पर हम जूझ रहे हैं, चाहे वो एम्प्लॉयमेंट हो चाहे इन्फ्लेशन हो, हमारी जो बेसिक जो मैक्रो फंडामेंटल्स जो हमारे इस वक्त थोड़े डिस्टर्ब है, आई थिंक ये गवर्नमेंट का उस तरफ एक फोकस है कि मैक्रो फंडामेंटल्स को रिवाइव किए।
हम्म।
हाउसिंग पर बहुत ध्यान दिया गया है, इवन इवन डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर पे बहुत ध्यान दिया गया है। तो बजट पे बहुत कुछ डेवलपमेंट बजट है जो हम एक बहुत सारे नॉर्मल लोग बात कर रहे थे कि शायद इस तरह का इस बार इस बार चुनावी आ, आ, हाँ तो होगा, लेकिन उस तरह का देखने को नहीं मिला है।
बजट, हाँ,
पूरा का पूरा फोकस भारत इस बजट में भारत के अगले विकास मॉडल की तरफ है, वो नहीं वो वो नहीं दिखता है।
मतलब लोक लुभावने वचन की बजाय एक ठोस भविष्य को निर्माण को आधार।
इवन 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 सर ने बात करी इनकम टैक्स की, तो मुझे लगता है कि इनकम टैक्स पे भी गवर्नमेंट यदि बहुत ध्यान से उसको in between the lines read किया जाए तो बहुत बहुत ज़्यादा कुछ लाभ इनकम टैक्स का दिया नहीं गया, बहुत सारी छूट आपसे ले ली गई है और कुछ थोड़ा बहुत फ़ायदा है, लेकिन बहुत ज़्यादा फ़ायदा इनकम टैक्स में।
लेकिन क्या नए करदाता प्रोत्साहित हो सकेंगे, आकर्षित हो सकेंगे इस
मुझे मुझे एक थोड़ी तकलीफ होती है क्योंकि इकोनॉमिक्स का छात्र हूँ, इकोनॉमिक्स का विद्यार्थी हूँ। किसी भी अर्थ किसी भी अर्थव्यवस्था में क्या सेविंग बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट रोल होता है और हम एक लाख पचास हज़ार की जो एटीसी में सेविंग हम करते थे, मजबूरी में बहुत सारे लोग करते थे, अब क्योंकि नए नए रिजीम्स में आपको उस तरह की सेविंग करनी नहीं है, तो जो सेविंग रेट है शायद वो हमारा डिप हो जाए, थोड़ा कम हो जाए, वो ठीक नहीं है।
हम्म।
भारत में यदि आप इतने सालों की आप अर्थव्यवस्था को देखेंगे तो सेविंग और कैपिटल फॉर्मेशन का बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहा है। तो यहाँ कहीं ना कहीं मुझे लगता है गवर्नमेंट से थोड़ी चूक है या गवर्नमेंट आगे आने वाले सालों में इस पर इसको थोड़ा समझेगी कि नहीं, सेविंग प्रमोशन हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, जो कि इस बजट में हमको देखने को नहीं मिलता है।
डिजिटल क्रांति की प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बात की है, क्योंकि खासतौर पर हम देखें कि कोरोना के बाद में जो डिजिटल चीज़ें हैं उनके इस्तेमाल में बहुत तेज़ी के साथ बढ़ोतरी आई है। लेकिन ये देखने में आया था कि जो डिजिटल चीज़ों का इस्तेमाल है वो एक निश्चित वर्ग के द्वारा किया जा रहा है, लेकिन अब ग्रामीण इलाकों में ग्रास रूट पर कहीं ना कहीं जो डिजिटल चीज़ें हैं उनका लाभ दिलाने के लिए काफ़ी प्रयास किए गए हैं। सर, कृषक क्षेत्र को डिजिटाइजेशन करने के प्रयास किए गए हैं, क्या कहेंगे?
देखिए सब, इस बजट में भी डिजिटलाइजेशन को बहुत अधिक महत्व दिया गया है, कृषि के क्षेत्र में भी दिया गया है और इनकम टैक्स में यदि हम बात करें डिजिटलाइजेशन की तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के ऊपर भी इस बजट में काफ़ी जोर दिया गया है।
हम्म।
और अभी इनकम टैक्स से संबंधित यदि हम देखें तो बहुत सारी इंफॉर्मेशन इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को डिजिटलाइजेशन के कारण से मिल रही है।
हम्म।
एक व्यक्ति के द्वारा जितने बैंक अकाउंट खोले गए हैं, जितने उसने एलआईसी का प्रीमियम का पेमेंट किया है, म्यूचुअल फंड फर्म का जो पेमेंट कर रहा है या डीमेट अकाउंट खोले हैं, उन सबको पैन से जोड़ दिया गया है, पैन को आधार से जोड़ दिया गया है और ये सब इंफॉर्मेशन इनकम टैक्स के पोर्टल के ऊपर उपलब्ध हो गई है।
हम्म।
तो इसके माध्यम से जैसा अभी आपने कहा कि गवर्नमेंट का टैक्स बेस बढ़ाने के का प्रयास है, तो ये जो डिजिटलाइजेशन हो रहा है इससे टैक्स बेस ऑटोमेटिकली बढ़ने वाला है आने वाले समय में। यदि कोई व्यक्ति चाहेगा तो भी वो अपनी आय को नहीं छुपा पाएगा, क्योंकि गवर्नमेंट के पास हर क्षेत्र से इतनी ज़्यादा इंफॉर्मेशन आ रही है कि सेविंग बैंक अकाउंट से लेके एफडी, एफडी से लेके म्यूचुअल फंड, म्यूचुअल फंड से लेके एलआईसी, प्रॉपर्टी का ट्रांजैक्शन, कोई सा भी ट्रांजैक्शन हो, जिस सब सेंट्रलाइजेशन हो रहा है और बहुत तेज़ी से हो रहा है।
सेंट्रलाइजेशन हो जाएगा एक पूरे एक
और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के माध्यम से गवर्नमेंट करदाताओं को जो कि टैक्स नहीं चुकाते हैं उनके ऊपर शिकंजा आगे कसने जा रही है। इस बजट में भी हम देखेंगे तो जो प्रिजम्पटिव टैक्सेशन की स्कीम है, जिसमें छोटे व्यापारियों को section 44 AD of the income tax act में अभी तक ये प्रावधान था कि दो लाख करोड़ रुपए तक, दो करोड़ रुपए तक की यदि उनका टर्नओवर होता है तो वो 6% यदि उनकी बैंकिंग चैनल के थ्रू पेमेंट्स आती हैं और अदरवाइज 8% इनकम घोषित करके अपना रिटर्न फाइल कर सकते हैं। उसके अंदर उनको बुक्स ऑफ अकाउंट्स मेंटेन करने की या ऑडिट करवाने की आवश्यकता नहीं होगी।
उस सीमा को बढ़ा के दो से तीन करोड़ रुपए कर दिया गया है। परंतु साथ में जैसा आपने कहा डिजिटलाइजेशन की बात, तो उसमें भी वो बात डाल दी गई है कि उसमें एक कंडीशन डाल दी है कि उसका 95 परसेंट पेमेंट या उसका टर्नओवर का जो रिसीट है वह बैंकिंग चैनल के थ्रू आना चाहिए।
हाँ,
यदि उसको कैश पेमेंट मिलता है तो फिर ये बढ़ी हुई सीमा जो है दो करोड़ से तीन करोड़ की, उसका लाभ उसको नहीं मिलेगा।
कोऑपरेटिव से जोड़ने के भी प्रयास किए गए हैं।
यस।
उसके प्रयास भी किए गए हैं। दूसरा जो प्रोफेशनल्स हैं, चार्टर्ड अकाउंटेंट्स हैं या डॉक्टर्स हैं, उनके लिए भी प्रेजेंटिव टैक्सेशन की स्कीम में अभी 50 लाख रुपए तक की यदि उनकी रिसीट होती है तो वो उसका लाभ ले सकते हैं और बिना बुक्स ऑफ अकाउंट रखे अपनी रिसीट का मिनिमम 50 परसेंट इनकम बता के और आईटीआर फाइल कर सकते हैं। उस सीमा को भी इस बजट में बढ़ा के पिचहत्तर लाख किया गया है, परंतु उसके साथ ही वो डिजिटलाइजेशन वाली बात कह दी गई है कि पाँच परसेंट से ज़्यादा यदि कैश रिसीट उस प्रोफेशनल की होती है तो वह ये बढ़ी हुई लिमिट है जो 50 लाख से 75 लाख की, उसका लाभ नहीं ले सकेगा। तो कहीं ना कहीं डिजिटलाइजेशन वाली बात इनकम टैक्स के हर प्रोविजंस के अंदर धीरे धीरे करके जोड़ी जा रही है।
और यदि आप यूपीआई ट्रांजैक्शंस को देखें तो यूपीआई ट्रांजैक्शंस में लगभग थर्टी से फोर्टी परसेंट राइज है, जो कि बहुत बड़ी बात है।
हम्म, भारत में तो सबसे ज्यादा
आपको आ, आ, हाँ, आपको आदत डाल दी गई कि आपको जो ट्रांजैक्शन करना है वो डिजिटल और फाइनेंशियल हर ट्रांजैक्शन को डिजिटल फॉर्म में करना है, तो आप ऑटोमेटिकली आप डिजिटलाइजेशन की तरफ जा रहे हैं।
हाँ। जी,
एंड फाइनेंशियल डिजिटल डिजिटलाइजेशन तो बहुत ज़्यादा हो रहा है, क्योंकि आप यूपीआई का ट्रांजैक्शन देखें तो फोर्टी परसेंट राइज बहुत बड़ा राइज होता है भारत में।
हम्म, बहुत बड़ा राइट। और अकेले भारत में, अकेले भारत में। तो सर आपको लगता है कि अब डिजिटल क्रांति, अब इसे हम जरूरत मान ले, मजबूरी मान ले, या फिर कहीं ना कहीं आने वाले समय के बढ़ोतरी के लिए
देखिए, मैं आपको एक बात बताऊं, यदि हम भारत के विकास के मॉडल को देखें, अब वक्त आ गया है जो भारत का अगला विकास का मॉडल है वो टेक्नोलॉजी लेड ग्रोथ होगी।
टेक्नोलॉजी बेस्ड होने वाला है, राइट?
हाँ, अब वो एक्सपोर्ट लेड था, इससे पहले बहुत कुछ था, लेकिन अब जो आगे का मॉडल भारत का होगा विकास का, वो टेक्नोलॉजी पे बेस्ड होगा। उसमें डिजिटल टेक्नोलॉजी, फाइनेंशियल टेक्नोलॉजी, जो भी टेक्नोलॉजी का नाम ले ले, उसका बहुत बड़ा योगदान होने वाला है। आपके पास कोई चारा नहीं है, आपके पास चारा ही नहीं है।
चारा नहीं है, समय के साथ चलना है, दुनिया के साथ चलना है, तो इसके साथ ही रहना होगा।
आपको बिल्कुल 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 बिल्कुल, यदि आप हमको एग्रीकल्चर में भी क्रांति लानी है तो वहाँ भी टेक्नोलॉजी का रोल होगा। चाहे रूरल डेवलपमेंट में भी टेक्नोलॉजी, रूरल डेवलपमेंट भी आगे बढ़ना है तो टेक्नोलॉजी का रोल होगा। हर सेक्टर की बात कर लीजिए आप, हर सेक्टर में टेक्नोलॉजी का अपना एक रोल होने वाला है और टेक्नोलॉजिकल लेड ग्रोथ की तरफ ही हम बढ़ रहे हैं। और ये ये बजट को आप बहुत ध्यान से देखेंगे तो गवर्नमेंट ने भी इस पर बहुत फोकस किया कि नहीं, टेक्नोलॉजी लेड ग्रोथ की तरफ ही हम आगे विकास के मॉडल को लेके जाएंगे।
हम्म, तो सर क्या आपसे ही मैं इस मामले में सवाल पूछना चाहूंगा कि ग्रॉस रूट पर, क्योंकि हम देखें रूरल एरिया वहां पर सबसे ज्यादा कहीं ना कहीं डिजिटल क्रांति की जरूरत महसूस हो रही है, क्या इस बजट में ऐसे कदम हैं जो वहां पर राहत देंगे, लोगों को उससे जोड़ पाएंगे, लोगों को इसकी आदत बना पाएंगे? क्योंकि अभी जो 40% हम लोग देखें डिजिटल क्रांति और जो यूपीआई पेमेंट का सिलसिला बढ़ा है वो मेट्रो सिटीज के कारण सबसे ज्यादा बढ़ा है। ग्रामीण इलाकों में आज भी हम देखें तो नकदी व्यवहार ज्यादा चलता है।
नहीं नहीं, उसके अलावा बहुत सारी चीज़ें हैं, इंफॉर्मेशन, इंफॉर्मेशन तब तक किसान, आज आप किसान के पास इंफॉर्मेशन पहुंचती है, कौन सा ब्याज, कौन सा बीज, कौन सा खाद, कौन सा कौन सा इक्विपमेंट्स, ये सब चीज़ें उस तक पहुंचती है।
इंफॉर्मेशन, राइट,
Indore, Indore की मंडी में क्या रेट है, खंडवा की मंडी में क्या रेट है, ये किसान तक न्यूज़ पहुंचती है।
हम्म।
इंफॉर्मेशन, जब इंफॉर्मेशन का सही वक्त पे किसान तक पहुंचना, ये भी तो डिजिटल क्रांति है।
जी।
तो ये बहुत सारे परिवर्तन, बिल्कुल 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 फर्क पड़ता है।
इससे डिसीजन में आपको आसानी होती है, आप बेहतर।
उसको निर्णय लेने में उसको सही भाव मिलता है, उसको बहुत सारे उसके लॉजिस्टिक्स कम हो जाते हैं और उसको बहुत बड़ा फायदा होता है। तो डिजिटल क्रांति एक बहुत बड़ा, बहुत बड़ा कदम है, चाहे वो किसान की भलाई की बात करें, चाहे रूरल डेवलपमेंट की बात करें। बहुत सारे लोग जो रूरल डेवलपमेंट में, एक, एक चीज़ और जिसको मैं यहाँ बोलना चाहूँगा, एमएसएमई सेक्टर पे बहुत ध्यान दिया जा रहा है।
मैं इसी अगला सवाल मेरा इसी पे आने बाद।
हाँ, एमएसएमई सेक्टर पे बहुत ध्यान दिया गया और एमएसएमई सेक्टर में अब सरकार को ये लगने लग गया कि एमएसएमई सेक्टर ज़्यादा से ज़्यादा गांव में हो, क्योंकि गांव का आदमी शहर में नहीं आए, शहर में इतनी क्षमता नहीं है, शहर ऑलरेडी फुल है, शहर में इतनी क्षमता नहीं है।
हम्म। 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 स्थानीय स्तर पर रोजगार और उद्योग के अवसर उपलब्ध कराएं।
यस, तो वो रोजगार, वो उद्योग गांव में, गांव में विकसित और उसके लिए ज़्यादा से ज़्यादा एमएसएमई अब रूरल बेल्ट्स में है और रूरल बेल्ट्स में जो इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए सरकार उस पर ध्यान दे रही है।
हम्म।
तो एक बहुत बड़ी क्रांति भारत में आ सकती है कि एमएसएमई सेक्टर ज़्यादा से ज़्यादा ग्रामीण क्षेत्रों में डेवलप हो।
सर, वैसे एमएसएमई सेक्टर को लेकर केंद्र सरकार तो संजीदा थी, थी। हमने देखा कि पिछले समय जो उत्तर प्रदेश में भी ग्लोबल समिट का आयोजन हुआ था, पिछले दिनों Indore में भी जो ग्लोबल समिट का आयोजन हुआ, उसमें एमएसएमई को भी राज्य सरकारों ने भी अपने केंद्र में रखा है। तो क्या अब एमएसएमई को लेकर अगर राज्य सरकार, भले ही वो किसी भी राजनीतिक दल की हो, वो सेंट्रल गवर्नमेंट के साथ कदमताल करती है, तो इसका सीधा सीधा असर जो वर्तमान आर्थिक चुनौतियां हैं उसको कम करने में सहायक साबित हो सकती है?
बिल्कुल, आपने बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न किया और इससे संबंधित इनकम टैक्स के जो अभी बजट आया है आज, उसके अंदर एक महत्वपूर्ण प्रावधान किया गया है। इनकम टैक्स में एक धारा है 43 बी, उसके अंतर्गत ये है कि यदि कोई व्यापारी को किसी खर्च का डिडक्शन लेना है उसके रिटर्न के अंदर, तो उसके लिए आवश्यक है कि वह उससे संबंधित भुगतान कर दे।
हम्म।
तो उसके अंदर एसएमईज को जोड़ दिया गया है।
हम्म।
अभी तक यह जो प्रावधान है वो बैंकों के द्वारा जो पेमेंट ड्यू होता था या जो ब्याज ड्यू होता था उसके लिए लागू होता था, परंतु अभी इसके अंदर ये प्रस्ताव किया गया है कि यदि किसी व्यक्ति को एसएमईज को पेमेंट करना है और वह पेमेंट यदि वो निर्धारित समय सीमा के अंदर नहीं करेगा तो उसको जो डिडक्शन इनकम टैक्स के अंदर मिलता है वो डिडक्शन नहीं मिलेगा। और दूसरा महत्वपूर्ण परिवर्तन ये कर दिया गया है कि पहले ये प्रावधान था 43 के अंदर एक प्रोविज़ो के माध्यम से कि यदि वह अगले वर्षों में भुगतान कर देता है तो उसे अगले वर्षों में उसकी छूट मिल जाया करती थी, परंतु एसएमईज के संबंध में ये कर दिया है, प्रस्ताव किया गया है कि यदि एसएमईज को निर्धारित समय सीमा के अंदर किसी व्यापारी के द्वारा जो पेमेंट किया जाना है उसका भुगतान नहीं किया गया तो उससे वह डिडक्शन ना तो इस वर्ष मिलेगा ना भविष्य में जब वो पेमेंट करेगा तब मिलेगा।
हम्म।
इसका मतलब ये हुआ कि उसके ऊपर उसको अतिरिक्त कर का भार वहन करना पड़ेगा, जो कुछ दशाओं के अंदर 30% तक भी हो सकता है।
हम्म। हम्म।
तो कोई भी व्यापारी नहीं चाहेगा कि उसके ऊपर ये अतिरिक्त कर का भार आए, तो ऐसे में वह सजग होगा कि एसएमईज को जो पेमेंट करना है वह पेमेंट तत्काल वो कर दे, तो इससे इस एसएमईज की जो लिक्विडिटी है उसकी समस्या हल होगी और उनको पेमेंट प्राप्त होगा और उनकी तरलता बढ़ जाएगी।
हम्म। हम्म।
सर, एक और सबसे महत्वपूर्ण हम बात करें कि कुछ चीज़ों के जो दाम कम किए गए हैं, कस्टम ड्यूटी हटाई गई है, उसमें हम देखें कि लिथियम बैटरी है, ई व्हीकल को प्रमोट करने के लिए भी सरकार ने यहाँ पर कुछ कदम उठाए। हालांकि कहीं ना कहीं उम्मीद की जा रही थी कि उस पर सब्सिडी मिल सकती है, तो उस दिशा में तो कदम नहीं उठाएगा, लेकिन इतना जरूर है कि अब प्रमोट करने के लिए सरकार ने अपना तरीका जरूर अपनाया है।
हम्म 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 हम्म।
क्या कहेंगे सर?
नहीं देखिए, आप इस बजट को बहुत ध्यान से देखेंगे तो पूरा का पूरा फोकस बजट का एक मुख्य बिंदु पर है, वो है green growth.
Green growth, green energy, green growth, green green
हाँ, green energy, green growth, green development. I mean आगे यदि हमको विकास करना है तो हम इन्वायरमेंट को इग्नोर नहीं कर सकते और इन्वायरमेंट और ग्रोथ दोनों आपस में इंटीग्रेट होकर ग्रोथ मॉडल को बनाएगी।
नहीं कर सकते। हम्म
ई ई व्हीकल्स उसी तरफ में एक उसी तरह से एक उसी डायरेक्शन में एक बहुत बड़ा यस यस और बहुत कितना काफ़ी फंड उन्होंने इसके लिए, इवन आप 2070 तक हम 70 तक हमको जीरो कार्बन एमिशन कंट्री के रूप में आना है और उसमें उसी डायरेक्शन में अभी से भारत काम कर रहा है।
भविष्य का सबसे बड़ा सेक्टर होने वाला। हम्म।
तो इस यहाँ से ऐसा लगता है कि भारत ने ग्रीन ग्रोथ की तरफ, ग्रीन एनर्जी की तरफ, ग्रीन डेवलपमेंट की तरफ एक बहुत सकारात्मक कदम इस मॉडल से, इस इस बजट से दिखता है और वो बहुत अच्छी बात है।
हम्म
बिकॉज हमें विकास करना है तो हमें इन्वायरमेंट को साथ में लेके चलना पड़ेगा, इन्वायरमेंट इन्वायरमेंट को बचा के रखना पड़ेगा, अदरवाइज वो वो विकास का मॉडल हमारे किसी काम का नहीं।
यानी परिस्थितियों को प्रकृति के साथ मिलाना पड़ेगा, तभी जाकर कहीं ना कहीं बेहतर और विकसित भारत का निर्माण एक स्वच्छ तरीके से हो सकता है, ये हम कह सकते हैं।
यस यस बिल्कुल।
वैसे सर, स्टार्टअप की हम बात करें और उससे पहले मेक इन इंडिया की बात कर लेते हैं, क्योंकि सरकार का सबसे महत्वाकांक्षी प्रोजेक्ट एक समय मेक इन इंडिया रहा है, लेकिन हमने देखा कि उसके परिणाम सर उतने सकारात्मक नहीं आए थे जितनी उसके बारे में चर्चा की गई थी, जितना उसको प्रमोट किया गया था। क्या इस बजट के माध्यम से पुरानी मेक इन इंडिया योजना को बूस्ट करने के लिए भी कुछ है?
इसमें स्टार्टअप्स के लिए जो कंपनीज थी उनके लिए जो समय सीमा समाप्त हो रही थी इनकम टैक्स में छूट देने की, उसको एक्सटेंड किया गया है कि जो स्टार्टअप्स जो है जिनका मैन्युफैक्चरिंग स्टार्ट होना था एक पर्टिकुलर टाइम लिमिट तक, उसमें यदि वो स्टार्ट नहीं कर पा रहे थे अपना बिजनेस या मैन्युफैक्चरिंग, तो उनकी जो एग्जेम्पशंस थी इनकम टैक्स में वो ख़त्म होने वाली थी, तो उसको एक्सटेंड कर दिया गया है।
हम्म। हम्म प्रयास किया गया है।
तो उसको एक्सटेंड करने से फ़ायदा ये है, हाँ, एक्सटेंड करने से ये होगा कि उनको अतिरिक्त समय उसके लिए मिल जाएगा। तो और दूसरी तरफ ये छोटे जो हैंगे व्यापारी, उनको यदि कोविड पीरियड के अंदर वो अपने जो ऑब्लिगेशंस थे, कॉन्ट्रैक्ट्स थे, उनको फुलफिल नहीं कर पाए, तो उनके ऊपर जो उनके ऊपर पेनल्टीज लगी थी उसके अंदर भी राहत दी गई है, ताकि वो लोग फिर से सर्वाइव कर पाएँ और कोविड पीरियड से उभर के और जो भी परेशानियां और दिक्कतें आई थी उसके बाद फिर से उनको एक न्यू लाइफ देने का प्रयास इस बजट में किया गया है।
हम्म आहूजा सर, सर ने कोविड की बात की, लेकिन उसके बाद से सबसे महत्वपूर्ण सवाल ये उठा था कि हमारा मेडिकल फील्ड का इंफ्रास्ट्रक्चर कितना ज़्यादा मजबूत हो ताकि भविष्य की किसी भी तरह की चुनौती से निपटने के लिए हम हर तरीके से सक्षम हो। क्या इस बजट में उसका भी ध्यान रखा गया है? आयुष्मान योजना को लेकर सरकार की तरफ से क्या एक स्पष्टता दिखाई गई है?
कोविड नाइन्टीन ने हमारे हेल्थ सेक्टर को बहुत बहुत बुरी तरह से एक्सपोज किया है।
हम्म।
हमारा हेल्थ सेक्टर किस हालत में था, कोविड नाइन्टीन ने हमको उसका सबक सिखाया है।
हम्म।
और यदि हम यदि हम अपने जीडीपी का वो हिस्सा देखें जो हम हेल्थ पे हेल्थ पे खर्च करते हैं, लगभग कोविड से पहले हम एक दशमलव दो प्रतिशत अपनी जीडीपी का हेल्थ पे खर्च करते थे, उसको बढ़ा के आज की तारीख में हम दो दशमलव दो कर रहे हैं और गवर्नमेंट का ध्यान गया है। हम पहले हमारे हेल्थ सेक्टर के लिए, हेल्थ केयर के लिए हमारी पूरी की पूरी डिपेंडेंसी चाइना पे थी।
हम्म।
अब धीरे धीरे भारत ने यस यस बिल्कुल कोशिश की है और बहुत सारी योजनाएं हैं सरकार लाई है जिसकी तरफ जिस पे काफ़ी प्रगति से काम हो रहा है।
जो एक उदासीनता था वो दूर करने का प्रयास किया।
और सरकार को ये रियलाइज़ हुआ है कि यदि हमको विकास करना है तो ह्यूमन कैपिटल बहुत ही हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। जब तक ह्यूमन कैपिटल का डेवलपमेंट नहीं होगा तब तक विकास नहीं होगा। पिछले दो तीन साल की योजनाओं में आप देखें भारत की तो बहुत बहुत सारा परिवर्तन ह्यूमन कैपिटल के डेवलपमेंट की तरफ गया है और ये बजट में भी वो झलकता है।
आ, सर बात रोजगार की की जाए, क्योंकि अभी हम देखें तो चारों तरफ से सबसे बड़ी अगर चुनौतियों का अगर हम एक ढूंढें और उसमें कोई चुनौती सबसे बड़ी है तो वो है रोजगार की। हमने देखा कि सरकार ने कौशल विकास को लेकर, स्किल डेवलपमेंट को लेकर इस बार खास प्रावधान किए हैं। इस सेक्टर को बढ़ावा देने के लिए सरकार ने अपनी मंशा भी स्पष्ट कर दी है। ये सर क्रांति स्किल डेवलपमेंट की, क्योंकि इसे एक सबसे बड़ी चुनौती है, जैसा सर ने भी बताया, आपने भी बताया कि स्थानीय स्तर पर जो रूरल एरिया है वहां का युवा शहर की तरफ जा रहा है व्यापार व्यवसाय करने के लिए। क्या ये योजना स्किल डेवलपमेंट की गुणवत्ता को बढ़ाने की, कौशल विकास को बेहतर करने की, युवाओं को स्थानीय स्तर पर रोजगार दे पाएगी और इसका परिणाम हमें कितने बेहतर समय में सुखद हम देख सकते हैं?
देखिए, इसका सबसे बड़ा उदाहरण जो मैं देना चाहूँगा वो पीएम आवास योजना का जो एलोकेशन था उसको काफ़ी बढ़ा दिया गया है।
हम्म, काफी बढ़ाया है।
और पीएम पीएम हाउसिंग की जो स्कीम है उसको बढ़ाने से, जैसा हम सब जानते हैं कि हाउसिंग सेक्टर एक ऐसा सेक्टर है जिसमें स्थानीय लोगों को भी रोजगार मिलता है और हाउसिंग के अंदर लगने वाली सामग्री विविध प्रकार की होती है, सीमेंट है, सरिया है, रेती है, गिट्टी है और बहुत सारी सामग्रियाँ लगती है।
हम्म।
तो उन सामग्री से पूरी अर्थव्यवस्था के अंदर जो एक साइकिल है उसको गति मिलती है। तो यदि हाउसिंग सेक्टर को बढ़ावा मिलेगा तो स्थानीय लोगों को रोजगार मिलेगा, विभिन्न प्रकार के जो उद्योग व्यवसाय उसके अंदर जुड़े हुए हैं उनको उससे फ़ायदा मिलेगा, रियल एस्टेट को फ़ायदा मिलेगा और इसके कारण से मैं सोचता हूँ कि युवाओं को भी एक अच्छा अवसर स्थानीय स्तर के ऊपर भी मिलेगा और हाउसिंग की प्रॉब्लम भी साथ के साथ में देश में सॉल्व होगी और इकोनॉमी को भी बूस्ट मिलेगा।
सर जी,
लगभग 10 लाख करोड़ रुपए खर्च इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के लिए इस बजट में दिए गए।
करोड़ रुपए इंफ्रास्ट्रक्चर पर, अपने आप में ऐतिहासिक और बड़ी राशि
10 लाख करोड़ एक बहुत बड़ा अमाउंट होता है और ये 10 लाख करोड़ कहाँ खर्च होंगे? डैम्स पे खर्च होंगे, रोड्स पे खर्च होंगे, जो यस आवास के लिए अलग है, आवास के लिए अलग है, वो लगभग छियासठ प्रतिशत की वृद्धि की गई है, वो लगभग दस, दस, दस लाख, दस, दस हजार करोड़ के आसपास अलग है।
प्रधानमंत्री आवास योजना पर खर्च होंगे। आवास के लिए और अलग है, जी हाँ,
ये पूरा का पूरा 10 लाख करोड़ जो मैं बात कर रहा हूँ, मैं पूरा का पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर, और इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट होगा तो लोगों को रोजगार मिलेगा।
इंफ्रास्ट्रक्चर पर।
कहीं ना कहीं ये मतलब डायरेक्टली काफ़ी हद तक डायरेक्टली इनडायरेक्टली रोजगार बढ़ाने में मदद करेगा।
हम्म।
और एक चीज़ और एक एक सेंटेंस आपने देखा हो तो फाइनेंस मिनिस्टर ने बोला है, हम अनऑर्गेनाइज सेक्टर को कम करके ऑर्गेनाइज सेक्टर को बढ़ा का जो दर्जा है, का जो प्रतिशत है वो बढ़ाना चाहते हैं।
हम्म।
तो ये बहुत बड़ी बात है कि बहुत सारा तो हमारा तबका जो है आज की तारीख में 90 परसेंट तबका हमारा अनऑर्गेनाइज सेक्टर में संगठित संगठित क्षेत्र हमारा बढ़ना चाहिए, तो वो उस उस तरफ एक बहुत बड़ा यस यस हाँ, तो ये बहुत बड़ा एक बहुत बड़ा ये मॉडल इस इस बजट में झलकता है कि सरकार का बहुत स्ट्रांग एक नोशन है कि नहीं, हमें किसी तरह के डायरेक्टली या इनडायरेक्टली हमको रोजगार को बढ़ाना है।
तो संगठित उद्योगों को बढ़ना चाहिए ताकि सामूहिक रूप से रोजगार मिले। वैसे सर एक चीज़ ये अच्छी रही कि सर ने भी शुरुआती दौर में ये बात की थी कि हम लोग मानकर चल रहे थे कि 9 से 10 विधानसभा चुनाव में चुनाव होना है, उसके बाद अगले साल आम चुनाव होना है, तो सरकार के केंद्र में हो सकता है कि बजट में लोक लुभावन वादे रहें, लेकिन हमने देखा कि सरकार ने उससे उतर एक जोखिम भी लिया है और ये बताने की कोशिश की है कि उनके केंद्र में भारत के समग्र रूप से विकास की एक जो सपना है वो उनके केंद्र में है और यहाँ पर सरकार ने कहीं ना कहीं जो चुनावी घोषणा है उससे इतर इस बजट को तैयार किया है। क्या कहेंगे सर?
मैं आपकी बात से पूर्णतः सहमत हूँ। लोक लुभावनी घोषणाएं करने से अर्थव्यवस्था जो है उसको एक सेटबैक मिल जाता है, वहाँ पर राजनीति प्रथम हो जाती है, अर्थव्यवस्था अर्थव्यवस्था जो है वो पीछे रह जाती है।
हम्म। हम्म। और वो कागजी हो जाती है।
परंतु जो भारत की इकोनॉमी है पिछले नौ वर्षों के अंदर दसवें स्थान से पाँचवें स्थान पे आ गई है और कुछ ही वर्षों के अंदर चौथे पे, और ऐसी आशा है कि आने वाले कुछ वर्षों के अंदर तीसरे स्थान के ऊपर वर्ल्ड की इकोनॉमी के अंदर हमारा स्थान हो जाएगा। तो ये जो दौड़ के अंदर हम तेज़ी से आगे बढ़ते जा रहे हैं, उस दौड़ को बरकरार रखने के लिए आवश्यक था कि इसी प्रकार का बजट आता। यदि लोक लुभावनी घोषणाएं की जाती तो उसके कारण से अर्थव्यवस्था को सेटबैक मिलने की संभावना थी। तो इस मायने में इसी कारण से आप देखेंगे कि शेयर मार्केट ने भी इसको काफ़ी अप्रिशिएट किया है और करीब 1000 पॉइंट्स आज शेयर मार्केट के जब बजट आया उस समय बढ़ गए थे।
हम्म। हम्म। उछाल आया था।
तो शेयर मार्केट जो है बहुत जल्दी जो है बजट का एनालिसिस कर लेता है और जितना जल्दी शेयर मार्केट एनालिसिस करता है शायद दूसरा जो तबका है वो इतना जल्दी उसका एनालिसिस नहीं कर पाता है। तो उससे भी हम एक अंदाज निकाल सकते हैं कि इकोनॉमी के लिए यह बजट मील का पत्थर साबित होगा।
तो सर हम कम शब्दों में कह सकते हैं कि जो शेरों से भारत की पहचान थी अब वो रफ्तार के चीते से हमारी पहचान होगी।
मैं थोड़ा दो तीन पॉइंट्स पे बोलना चाहूँगा।
जी।
अभी भी हमारे लिए दो तीन पॉइंट्स बहुत चिंता के विषय है।
हाँ।
एक है capital account CD, current account deficit, जो हमारा एक्सटर्नल सेक्टर में आज जो हमारी हालत है, करंट अकाउंट डेफिसिट हमारे लिए चिंता का विषय है और हमारी डिपेंडेंसी जो इम्पोर्ट्स पे है, कहीं ना कहीं हमको कहीं ना कहीं हमें वो आगे पीछे उसको 2.5 और 3 परसेंट की जो लिमिट है इसके बीच में रखना होगा, अदरवाइज हमारी दिक्कत हो जाएगी।
हम्म। जी। हाँ, वो एक्सपोर्ट पर हम्म।
दूसरा हमारा जो फिस्कल डेफिसिट है, हम उधार लेके कब तक काम कराएंगे? हमारा जो फिस्कल डेफिसिट है वो 6.6 परसेंट के ऊपर है, तो इसको कहीं ना कहीं हमें आगे दो तीन सालों में 4.5 या 4 परसेंट के आसपास लाना होगा, अदरवाइज ये फिस्कल डेफिसिट हमारे लिए गले की हड्डी बन जाएगा। तो कहीं ना कहीं विकास के मॉडल को, विकास का जो मॉडल है, जो भी विकास का इस इस बजट से हमको डायरेक्शन मिलता है, चाहे वो कैपिटल एक्सपेंडिचर एक्सपेंडिचर की तरफ हो, चाहे डिजिटल इकोनॉमी की तरफ हो, वो सही है, बहुत अच्छा है, लेकिन कहीं ना कहीं हमें बहुत वॉचफुल रहना पड़ेगा अपने करंट अकाउंट डेफिसिट को लेके, अपने फिस्कल डेफिसिट को लेके। ये हमारे लिए दो कंसर्न एरियाज है कि इस पर हमको बहुत ध्यान देना होगा, अदरवाइज ऐसा नहीं हो कि हम विकास तो करें लेकिन उधार लेके विकास कर रहे हैं, वो वो मॉडल हमको नहीं चाहिए।
लेकिन सर एक्सपोर्ट की जैसे हमने बात की, क्या आपको इस बजट में कुछ ऐसा दिखता है जिससे कहीं ना कहीं एक्सपोर्ट को बढ़ावा देने संबंधी कवायद की गई?
हाँ। डेफिनेटली बिल्कुल, यदि हमारे यहाँ इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट होगा तो एक्सपोर्ट अपने आप होगा, बहुत सारी चीज़ों में होगा।
हम्म।
हम बहुत एग्रीकल्चर सेक्टर में हमारे पास क्या है, हमारे पास इतना एग्रीकल्चर प्रोडक्शन है, हमें चिंता करने की जरूरत नहीं अगले दो साल तक, इतना हमारे पास सरप्लस है, हमारे पास एक्सपोर्ट के लिए बहुत एवेन्यूज है, लेकिन हम कर रहे हैं, लेकिन हमारे इंपोर्ट्स भी कम नहीं है, तो हमें कहीं ना कहीं इंपोर्ट्स कम करके मेक इन इंडिया पे प्रमोट करना पड़ेगा, ज़्यादा से ज़्यादा हम प्रोडक्शन इंडिया में करें, उसको बढ़ावा दें, तो जिससे हमारा जो capital account current account deficit है वो कम से कम हो, तो वो हम उस तरफ हमारे को हमको फोकस करना पड़ेगा।
हम्म। हम्म। सर लगता है इन फ्यूचर ये जो बजट की एक संरचना है, जो रूपरेखा हमारे सामने एक्सपोर्ट को लेकर कुछ नया इतिहास रचने के करीब पहुंचा सकती है हमें?
देखिए, कुल मिला के वर्तमान परिस्थितियों में मेरे ख्याल से जहाँ तक मैं प्रत्यक्ष करों की बात करूं तो बहुत ज़्यादा ऑप्शंस वित्त मंत्री के पास नहीं थे और जितने ऑप्शंस थे उसके अंदर से जो बेस्ट पॉसिबल वो कर सकती थी उन्हें करने का प्रयास किया है।
हम्म।
और चूँकि इनकम टैक्स के कलेक्शंस भी काफ़ी बढ़े हैं, जीएसटी के कलेक्शंस भी काफ़ी बढ़े हैं, तो साधारणतः लोगों की अपेक्षा तो ये होती है कि हर बजट में कुछ उन्हें रिलीफ दी जाए, परंतु जैसा कहा गया है कि खाद्यान्न के लिए बहुत अधिक धनराशि केंद्र के द्वारा वहन की जाएगी, तो यदि एक तरफ फ्री फूड के लिए इतनी राशि दी जाना है, तब नीचे के तबके के लिए फ्री मेडिकल दिया जाना है, एजुकेशन दिया जाना है, तो उसके लिए धन की आवश्यकता तो होगी।
दो लाख करोड़ रुपए होगी।
और यदि सभी को रिलीफ दे देंगे और फिर डिफिशिएंट फाइनेंसिंग ज़्यादा बढ़ाएंगे तो महंगाई बढ़ेगी, उससे इकोनॉमी को जो है सेटबैक मिलेगा। तो मेरे ख्याल से कुल मिला के जो बजट पेश किया गया है ओवरऑल भी देखें तो काफ़ी अच्छा बजट है।
सर मध्यम वर्ग के लिए आपको क्या लगता है, कुछ रिलीफ है? क्योंकि खासतौर पर महंगाई जो है वो कमर तोड़ रही है मध्यम वर्ग की, और उम्मीद सबसे ज़्यादा मध्यम वर्ग को हर बार रहती है, लेकिन पिछले कुछ बजट में उनकी उम्मीद के मुताबिक ये बजट नहीं रह पाया। क्या इस बार मध्यम वर्ग से जुड़ा जो तमाम सबसे बड़ा तबका है, क्योंकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी कहा कि मध्यम वर्ग रीढ़ की हड्डी है आर्थिक व्यवस्थाओं की, देश की, क्या कहेंगे सर?
अब जिस तरह की उम्मीद थी उस तरह का मुझे देखने को इस बजट में मध्यम वर्ग के लिए नहीं मिला, लेकिन ठीक है, विकास का मॉडल है, धीरे धीरे उसका बेनिफिट धीरे आएगा, धीरे से आएगा।
धीरे धीरे
हम जो टैक्स बेनिफिट्स की उम्मीद कर रहे थे कि सर बैठे यहाँ पे, उस तरह का उस, उस, उस तरह का बेनिफिट, उस तरह का बेनिफिट मध्यम वर्ग को देखने को नहीं मिला।
सर ने तो बहुत एक लाइन में पूरी बात कहानी कह दी।
लेकिन टैक्स के अलावा भी बहुत सारी चीज़ें, यदि विकास बढ़ता है, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट होता है और यदि फाइनेंशियल लिटरेसी बढ़ती है, फाइनेंशियल इंक्लूजन बढ़ता है, तो ये सब चीज़ें डायरेक्टली इनडायरेक्टली आपके विकास में मदद करती है। उसमें उस विकास का जो एडवांटेज है वो गरीब का तबके को भी मिलता है, मिडिल क्लास को भी मिलता है, अपर क्लास को भी मिलता है। तो मुझे लगता है कि यदि ये विकास का मॉडल जिस तरह का झलकता है इस बजट से, यदि वो एप्लीकेबल होता है, वो सही साल, साल डायरेक्शन में जाता है, तो उसका बेनिफिट डेफिनेटली मिलेगा हमको।
हम्म। सर, कृषि क्षेत्र में हम लोग देखें कि एग्रीकल्चर एक्सीलरेटर फंड यहाँ पर सरकार खर्च करने की बात यहाँ पर कर रही है और ख़ासतौर पर उसमें युवाओं को कृषि के क्षेत्र से जोड़ने के लिए, क्योंकि हम लोग देख रहे हैं कि पिछले कुछ समय में जो किसान का बेटा है वो खेती नहीं करना चाहता है, तो क्या ये जो फंड यहाँ पर एक्सीलरेटर फंड जिसे नाम दिया गया है एग्रीकल्चर क्षेत्र के लिए, वो युवाओं को खासतौर पर रूरल एरिया के अपनी पुश्तैनी खेती के लिए उत्साहित कर सकेगा, प्रोत्साहित कर सकेगा?
देखिए, जो एग्रीकल्चर यदि इकोनॉमिकल होगी, एग्रीकल्चर से अभी तक ये होता है कि जो सीमावर्ती किसान होते हैं, जिनके पास कम कृषि होती है, उनको ऐसा देखा जाता है कि उनके लिए लाभप्रद नहीं होता है खेती करना, मजबूरी में करना पड़ती है।
हम्म। हम्म। मजबूरी में करना।
परंतु जैसा हॉर्टिकल्चर के लिए भी बहुत बड़ी राशि इसके अंदर एलोकेट की गई है और उनको अपने उत्पाद का मूल्य अब अच्छा मिलने लगा है। तो यदि उनको मूल्य अच्छा मिलेगा और वो लाभप्रद हो जाएगी खेती, तो निश्चित रूप से युवा भी खेती के प्रति जो है सजग होंगे और खेती की ओर आएंगे, ताकि उनको अधिक से अधिक रोजगार मिल सकेगा, कृषकों को, युवाओं को, और रोजगार भी मिलेगा, पैसा भी मिलेगा, आकर्षण भी बढ़ेगा और देश का कृषि उत्पादन भी बढ़ेगा।
हम्म। हाँ। सर, इसमें हम लोग जब अभी जीआईएस हमने कवर की थी, तमाम निवेशकों से चर्चा हुई थी, सबके जो एक समस्या सबसे बड़ी ये है कि व्यापार व्यवसाय या निवेशक जब कहीं पर अपने उद्यम की स्थापना करना चाहता है तो सिंगल विंडो सिस्टम की हमारे यहाँ पर कहीं ना कहीं सबसे ज़्यादा एक परेशानी वो महसूस करता है। उस चेन को क्या समाप्त करने के लिए यहाँ पर कुछ प्रयास किए?
इस, इस बजट पे तो बहुत कुछ किया गया सर, कितने शायद सत्रह हज़ार कुछ कंप्लाइंसेस कम किए गए हैं और ये ease to ease to do business में काफ़ी कुछ काम किया गया है।
जी।
और इवन फाइनेंस मिनिस्टर ने तो ये अनाउंसमेंट किया कि वो चाहते हैं कि जितने हर्डल्स हो वो कम से कम हो और सब एक ही विंडो से हो जाए, तो जितने कंप्लाइंसेस थे वो कंप्लाइंसेस को बहुत कम किया गया है। तो ये एक इंडिकेशन देने की कोशिश की, आप आइए, हम आपको ऐस, एक ऐसा भारत दे रहे हैं जहाँ पे आपको कोई तकलीफ नहीं होगी, आपका काम जो, जो लॉजिस्ट जो, जो कंप्लाइंसेस की दिक्कत आपको आती थी वो दिक्कत आएगी नहीं। तो इस बजट पे तो उस पर काफ़ी ध्यान दिया गया और उसके लिए कुछ फंड भी रिलीज किया गया।
सर, है इतना ट्रांसपेरेंसी लाने के लिए, खासतौर पर निवेशकों के लिए, उद्योग जगत के लोगों के लिए, क्योंकि उनकी मांग थी कि पारदर्शिता रहे कम से कम उनके काम करने के सिलसिले में, क्या लगता है आपको कि उसमें रिलीफ मिला उन्हें?
देखिए, हमेशा इम्प्रूवमेंट का स्कोप तो होता है, there is always scope for improvement और काफ़ी ट्रांसमिशन हो रहा है।
हम्म।
आज के टाइम में हम देखते हैं कि बहुत सारी चीज़ें गवर्नमेंट ने पोर्टल के ऊपर कर दी है।
हम्म।
एसएमई का रजिस्ट्रेशन हो या बहुत सारे लाइसेंसेस हो, आप ऑनलाइन जाके कर सकते हैं। पहले ये सब सुविधाएं नहीं थी। दूसरी ओर आज के बजट में भी बताया गया है कि बहुत सारे जो लॉस थे उन लॉस को उनने सिंप्लीफाई कर दिया है, बहुत सारे जो कंप्लायंसेस थे उनको कम कर दिया है, परंतु अभी भी बहुत कुछ किया जाना बाकी है।
हम्म।
हमारे देश के अंदर एक विडंबना ये है कि यदि सरकार बहुत ज़्यादा चीज़ें किसी को लिबरल कर देती है तो कुछ तबका ऐसा है जो उसका बहुत ज़्यादा मिसयूज़ करना प्रारंभ कर देता है।
हम्म। मिसयूज कर
जैसा हमने जीएसटी में देखा कि ये कर दिया था कि ऑनलाइन आपको रजिस्ट्रेशन सेम डे मिल जाएगा, तो उसके बाद हमने देखा कि फॉल्स रजिस्ट्रेशन इतने ज़्यादा होने लगे और बोगस जो इनवाइजेस होते हैं उनका चलन बहुत ज़्यादा बढ़ गया। तो कहीं ना कहीं हम लोगों को भी as a citizen of India ये सोचना चाहिए कि यदि गवर्नमेंट कोई चीज़ लिबरल करती है, हमें सुविधाएं देती है, तो उसका दुरुपयोग ना किया जाए।
हम्म।
फिर दुरुपयोग को रोकने के लिए ऐसे कानून बनाए जाते हैं जिसमें कि आम जो करदाता है उसको भी परेशानी महसूस होती है और फिर ये कहने पड़ जाता है कि भाई जटिलताएं बढ़ गई है।
हम्म। परेशानी होती है। हम्म। जी हाँ, तो ये सभी की एक जवाबदारी है, जागरूकता भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, सरकार पर निर्भरता कम करने की ज़रूरत है।
तो जवाबदारी रहती है जी।
कुल मिलाकर आपके कहने का तात्पर्य यह है। डॉक्टर साहब, आपसे मेरा अंतिम सवाल यह है कि इस पूरे बजट को लेकर एक संक्षिप्त में आपकी टिप्पणी।
मैं बोलूँगा ये विकास के लिए बहुत उपयुक्त बजट है। यदि भारत को आगे के दशकों के विकास की एक भूमिका माननी है तो ये बजट बहुत बढ़िया रिफ्लेक्शन देता है आपको एक विकास का जो मॉडल जिस तरह का भारत को आना चाहिए, जो कि कैपिटल एक्सपेंडिचर पे बेस्ड होना चाहिए, जो एक ऐसी जनसंख्या चाहता है जो पढ़ी लिखी हो, एक ऐसा ऐसी जनसंख्या चाहता है जिसमें फाइनेंशियल लिटरेसी हो, फाइनेंशियल इंक्लूजन हो, टेक्नोलॉजी लेड ग्रोथ हो, तो ये सब कुछ झलकता है। तो मुझे लगता है कि ओवरऑल यदि मुझे एक ओवरऑल रैंकिंग करना हो तो ये बहुत बढ़िया विकास के लिए उपयुक्त मॉडल आपके सामने प्रस्तुत करता है ये बजट।
सर, आपके एक लाइन में अगर कहें।
कुल मिला के प्रत्यक्ष करों के क्षेत्र में बहुत ज़्यादा करने की गुंजाइश भी नहीं थी और कुल मिला के जो भी चेंजेस किए गए हैं वो आने वाले समय के लिए अधिक अच्छे होंगे।
और यही बात प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी कही है कि आने वाले समय को बेहतर करने के लिए एक जो मजबूत नींव की ज़रूरत है वो कहीं ना कहीं इस बजट के माध्यम से तैयार की गई है। तो फिलहाल हमारी खास पेशकश में इतना ही। सर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद दोनों अतिथियों का, और हमें उम्मीद है कि बजट से जुड़ी जो तमाम बारीकियां हैं, पेचीदगियां हैं, उन्हें हमने आपके सामने जो जानकारियों के माध्यम से सरल शब्दों में देने के माध्यम से जो प्रयास किया है उसमें आपके लिए ये बेहद लाभकारी और फायदेमंद साबित होगी। लेकिन फिलहाल हमारी इस खास पेशकश में इतना ही। Digiana News पर खबरों का सिलसिला जारी है, आम बजट से जुड़े तमाम updates भी हमारे साथ जारी हैं। आप बने रहिए हमारे साथ। फिलहाल वक्त एक छोटे से ब्रेक का, फिर मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार।